तो गाइस अभी हम बात करते हैं कि अगर आप मलेशिया जा रहे हो तो तीन दिन के अंदर आपको मलेशियन Arrival Card भरना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जिसकी शॉर्ट फॉर्म है मलेशियन डिजिटल Arrival Card, जिसको MDAC भी बोलते हैं। तो वो आपको भरना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना और वहाँ पे लिखना है Malaysian digital arrival card for form, ठीक है। आप लिखेंगे फॉर मलेशिया तो आपके सामने पहला ही लिंक निकल के आ जाएगा। आप इस पर भी क्लिक कर सकते हैं, इस पर भी क्लिक कर सकते हैं। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ और आपके सामने कुछ इस तरीके से एक वेबसाइट खुल के आ जाएगी। इस नोटिफिकेशन को आप इग्नोर कर सकते हैं। स्क्रॉल डाउन करेंगे तो रजिस्टर का ऑप्शन मिलेगा। जैसे ही आप रजिस्टर पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये वाला फॉर्म निकल के आ जाएगा जो मैंने ऑलरेडी भर लिया है, ताकि मैं आपको अच्छे से समझा सकूँ। तो सिंपल सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मांगी गई है, जैसे आपका नाम क्या है, पासपोर्ट में जो पूरा नाम है वो आपको डालना है, जैसे विजय कुमार। पासपोर्ट नंबर डालना है, नेशनैलिटी डालनी है, बहुत ईजी फॉर्म है, male female, date of birth, आपके पासपोर्ट की एक्सपायरी, ये सभी डिटेल आपको पासपोर्ट पर मिल जाएंगे। ईमेल एड्रेस जो भी वर्किंग में हो, जहाँ पे आप ओटीपी वगैरह रिसीव कर सकते हो, वो वाला ही आपको डालना है। उसके बाद कंट्री कोड, जैसे आप इंडिया से विजिट कर रहे हो तो कंट्री कोड वहाँ का है नाइन वन, आप नाइन वन डाल सकते हैं। मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, जो भी वर्किंग में आपको मोबाइल नंबर है। उसके साथ ये इन्फॉर्मेशन भरने के बाद आपको ट्रैवलिंग इन्फॉर्मेशन भरनी है। Date of arrival, date of arrival क्या होता है कि जब आप लैंड कर रहे हो किसी भी देश के अंदर, ओके, पहुंच रहे हो। उसके बाद डिपार्चर वो होता है जब वहाँ से निकल रहे हो। तो date of arrival for example आप मलेशिया पहुँच रहे हो पंद्रह तारीख को, तो यहाँ पे आप डाल सकते हो। डिपार्चर कब का है वो डाल सकते हो। एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जब आप ये भरोगे तो आपसे जो डेट ऑफ अराइवल है उसमें आपको सिर्फ तीन दिन का ही ऑप्शन देगा, तो आप तीन दिन पहले ही इसको भर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप एक महीना पहले इसको भरने की कोशिश करोगे, तो तीन दिन पहले, फॉर एग्जांपल आज अगर तेरह तारीख है तो ये ऑप्शन देगा सिर्फ नेक्स्ट थ्री डेज़ का, ओके, सोलह का नहीं देगा या उससे पहले का ऑप्शन नहीं देगा। तो आप इस चीज़ के ऊपर कंफर्म रहें कि आप तीन दिन पहले ही इसको भरें, तीन दिन के बाद या तीन दिन से पहले आप नहीं भर पाएंगे इसको। और ये भरना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आपको ये भरना पड़ेगा अगर आपको एंट्री चाहिए वहाँ पे। अदरवाइज़ वहाँ पे काम चल जाएगा, बट फिर भी आपको प्रॉब्लम होगी काफ़ी सारी। तो आप पहले से ही भर के चलें और तीन दिन के अंदर भर के चलें। तो डेट ऑफ अराइवल डालना है, डिपार्चर डालना है, मोड ऑफ ट्रैवल डालना है, आप कैसे पहुंच रहे हैं, लैंड से पहुंच रहे हैं, सी से पहुंच रहे हैं, एयर से पहुंच रहे हैं। तो आप मोस्टली केसेस में फ़्लाइट से पहुंचते हो तो आप एयर को सिलेक्ट करोगे। उसके बाद डेट ऑफ डिपार्चर, आप कहाँ कब निकलोगे वो डालने के बाद आपका लास्ट जो पोर्ट था, आप कहाँ से आ रहे हैं वो डालना है। अगर आप इंडिया से आ रहे हो तो इंडिया डालना है, किसी और कंट्री से अगर आप आ रहे हैं तो वो डालना है यहाँ पे। उसके बाद आपको अपनी अकोमोडेशन की डिटेल्स डालने हैं कि आप मलेशिया में रहोगे कहाँ पे। यहाँ पे आपको दो तीन ऑप्शन मिलते हैं कि आप होटल में या फिर किसी फ्रेंड के साथ या फिर किसी एयरबीएनबी में रुकोगे, तो वो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो और डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल मोस्टली लोग होटल या फिर हॉस्टल में रुकते हैं तो आप इसको सिलेक्ट करोगे और अपना एड्रेस डाल दोगे। पूरा एड्रेस आपको इसके अंदर डालना है जिस भी होटल का है, ओके। और उसके बाद आपको स्टेट सेलेक्ट करनी है। अब मोस्टली लोग कंफ्यूज होंगे, मोस्टली केसेस में लोग जो भी मलेशिया जाते हैं वो कुआलालंपुर ही लैंड करते हैं, तो वहाँ की जो स्टेट है वो ये है सेलंगोर, ओके। तो उसी के अंदर आपको कुआलालंपुर मिलेगा, अदरवाइज़ आप कंफ्यूज रहेंगे क्योंकि गूगल पे भी इतना इजीली ये समझ नहीं आता है। तो सेलंगोर सिलंग कुआलालंपुर की जो स्टेट है और कुआलालंपुर कैपिटल ऑफ मलेशिया है। और पिन कोड ये मैंने वैसे डाला हुआ है, पिन कोड आपको एड्रेस में मिल जाएगा, जो आपका होटल का एड्रेस है उसमें मिल जाएगा आपको इजीली, और आप सारी चीज़ें यहाँ से डाल सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपली सबमिट करना है और सबमिट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से निकल के आ जाए कि आपका जो फॉर्म है ये सबमिट हो चुका है और रिक्वायर्ड डिटेल्स आपकी इस ईमेल पे पहुँच जाएंगी। ओके, और आपको कंफर्मेशन ईमेल भी आ जाएगा। ओके, और आपको एक आ, मिल जाएगा कि आपने ऑलरेडी भर दिया है और आपका ये रेफरेंस नंबर है। ओके, इसके बाद आप इसको चेक भी कर सकते हैं कि आपका भरा गया या नहीं भरा गया। उसके लिए आपको हाँ यहाँ पे क्लिक करना है चेक विजिट पास। ओके, और यहाँ पे आप पासपोर्ट नंबर, सिटीजनशिप, अपनी ये सारी चीज़ें डाल सकते हैं, डाल के आप चेक कर सकते हैं। पिन आ जाएगा आपके ईमेल पे और I am not robot करके कंफर्म करके आप सबमिट कर सकते हैं। इस तरीके से आपके पास डिटेल आ जाएंगी। तो ये सिंपल सा प्रोसेस था इनका फॉर्म भरने का, और ये आपको भरना ही पड़ेगा अगर आप मलेशिया जा रहे हैं। अभी जैसे मलेशिया वीज़ा ऑन अराइवल है, अराइवल तो क्या है फ्री ही है, ऑन अराइवल भी नहीं है, आपको कोई भी फ़ीस नहीं पे करनी है, आप मलेशिया जा सकते हैं। और इसके बारे में आपको पूरी जानकारी चाहिए तो आप मेरा ये वाला वीडियो देख सकते हैं। ओके, और इस वीडियो में मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया कि अगर आप मलेशिया जा रहे हैं तो आपको क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है और आप कैसे पहुंच सकते हैं। और इस फॉर्म को लेकर अगर कोई भी डाउट क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो वीडियो पूरा देखने के लिए thank you so much guys. Hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा आपके मलेशिया के ट्रिप के अंदर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।